Akash Bhumi News, राष्ट्रीय समाचार पत्र व वेब न्यूज चैनल, निडर पत्रकारिता की एक अनोखी झलक। भदोही के काशी सदन में बरसों से शुरू हुई प्रथा आज भी चल रही है। पौराणिक कथाएं और समाज में प्रेरणादायक रही विभूतियां आज भी एक अच्छे और सच्चे भारतीय समाज का संचालन कर रही हैं। भारत भूमि पर कुछ ऐसे चेहरे हुए जिन्होंने न सिर्फ भारतीय समाज को बल्कि पूरी दुनिया को अपने अद्भुत कार्यों और आदर्शों से प्रकाशित किया। कुछ इसी तरह की परंपरा जनपद भदोही के गोपीगंज स्थित कठौता गांव में आज भी चल रही है। काशी सदन कांग्रेस सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे पंडित श्यामधर मिश्र की वजह से सुर्खियों में आया। दरअसल पंडित श्यामधर मिश्र का काशी सदन, जहां एक तरफ पूर्वांचल की राजनीति के पितामह कहे जाने वाले पंडित श्यामधर मिश्र का निवास स्थान था, तो वहीं प्रतिदिन जनता की समस्याओं के निराकरण के लिए पंडित श्यामधर मिश्र द्वारा जनता दरबार लगाया जाता था। जनपद के अनुभवी लोगों की माने तो काशी सदन में लगाए गए जनता दरबार में जो वादा किया जाता था उसे निश्चित समय पर पूरा किया जाता था। हालांकि साल भर में जितने भी त्योहार होते थे, कहा जाता है कि पंडित श्यामधर मिश्र जनता के साथ मिलकर मनाया करते थे। पिता की इसी परंपरा को कायम रखते हुए पूर्वांचल राज्य बनाओ संघर्ष समिति के प्रणेता और पंडित श्यामधर मिश्र के बड़े बेटे पंडित विनोद श्यामधर मिश्र न सिर्फ अपनी सगी बहनों के साथ बल्कि क्षेत्र से आने वाली सभी बहनों से राखी बंधवाते हैं और जीवन पर्यंत उनकी रक्षा का वचन देते हैं। उनका कहना है कि केवल सत्ताधारी दल के साथ जुड़ने से कोई व्यक्ति राजनीतिक नहीं हो जाता, बल्कि वास्तविक राजनीति दिल में होनी चाहिए, क्योंकि वास्तविक राजनीति कहती है कि पहले सबका भला करिए फिर अपना भला। वास्तविक राजनीति का यदि अवलोकन किया जाए तो इससे यही निष्कर्ष निकलता है कि दूसरों के लिए जीने वाला ही असली राजनीतिज्ञ है। पंडित विनोद श्यामधर मिश्र अपने अच्छे कार्यों के लिए सदैव चर्चा में रहते हैं। आलम यह है कि कई राजनीतिक पार्टियां चुनाव मैदान में उतरने के लिए पंडित विनोद श्यामधर को आमंत्रित भी कर चुकी हैं। हालांकि पंडित विनोद श्यामधर मिश्र का कहना है कि तब तक जनपद का भला नहीं हो सकता जब तक निष्पक्ष रूप से लोग वोट करना शुरू नहीं कर देते। उन्होंने कहा कि यह जनपद का दुर्भाग्य ही है कि चुनाव में जीत के लिए अधिक से अधिक पैसा खर्च करने की होड़ मच जाती है। ऐसे में अधिक से अधिक पैसा खर्च करने वाला इंसान कैसे जनपद का भला कर सकता है। अतः आम जनता को जनपद के विकास के लिए कहीं ना कहीं जागरूक होने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि जनपद के विकास के लिए ऐसे इंसान को चुनिए जो भले ही चुनाव में पानी की तरह पैसा न बहाए, लेकिन जनता का भला सोचे, पढ़ा लिखा हो, दूरदर्शी हो। यकीन मानिए, जिस दिन जनपद भदोही की जनता ने ऐसा किया, पूरे देश में यह एक ऐतिहासिक कदम होगा और एक स्वच्छ राजनीति के निर्माण के लिए भदोही नसीहत के रूप में जाना जाएगा। जनपद भदोही से सुरेश कुमार मिश्रा के साथ दीपक कुमार मिश्रा की रिपोर्ट। लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें तथा घंटी का बटन अवश्य दबाएं ताकि सभी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। अपने आसपास होने वाली घटनाओं की जानकारी के लिए आप हमें नीचे लिखे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आप अपने आसपास होने वाली घटनाओं का वीडियो हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।